फ्रेंड्स, vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को आज पता ही चल गया, एक बहुत ही बुरी खबर निकल के सामने सुबह सुबह मिल गई कि यूपीटीईटी का जो पेपर है वो वायरल हो गया है और उसके बाद जो यूपीटीईटी का जो पेपर था वो रद्द कर दिया गया। मतलब दोनों पेपर, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर दोनों रद्द कर दिए गए हैं। उसके बाद से ही काफ़ी लोग परेशान हैं और कमेंट भी आ रहे हैं कि सर भर्ती आएगी या नहीं, क्योंकि सबको ये पता था कि यूपीटीईटी का पेपर हो जाएगा, उसके बाद 28 दिसंबर को इसका रिजल्ट भी आ जाएगा और लगभग सभी लोगों को ये उम्मीद थी कि वैकेंसी आएगी। ठीक है, जो लोग ये कह रहे थे कि वैकेंसी नहीं आएगी उनको भी एक मतलब 15-20% ये उम्मीद थी कि वैकेंसी आएगी। जो लोग मतलब कह रहे थे कि नहीं वैकेंसी आएगी वो भी अंदर से सोच रहे थे थोड़ा बहुत, ठीक है। लेकिन जब यूपीटीईटी का पेपर रद्द हो गया है तो उसके बाद से लगभग उम्मीदों को, लोगों को की उम्मीदों को झटका लग गया यहाँ पर, ठीक है। ऐसे में सवाल एक तो है यूपीटीईटी का पेपर कब होगा, दूसरा है कि भर्ती आएगी या नहीं। पहले हम लोग बात कर लेते हैं यूपीटीईटी का पेपर कब होगा। तो जो जानकारी मिल रही है, ऐसा नहीं है हंड्रेड परसेंट सही हो, क्योंकि कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि सर आप पीएनपी सचिव थोड़ी ना है, ठीक है, तो पीएनपी सचिव नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मतलब जो जानकारी मिल रही है उसके आधार पर दिसंबर के दूसरे या तीसरे सप्ताह में परीक्षा करवाने के लिए यहाँ पर भेजा जाएगा, ठीक है। प्रस्ताव अब देखते हैं उस पर क्या मोहर लगेगी। ये फिर से नौटंकी शुरू हो गई प्रस्ताव वाली, ठीक है। तो अब अगर दूसरे सप्ताह में भी करवा लेते हैं तो ये मान के चलिए जो रिजल्ट है वो कम से कम 7-8 जनवरी से पहले तो बहुत ही मुश्किल है, ठीक। और 10 जनवरी के बाद, 10 जनवरी तक मतलब आपकी आचार संहिता भी लग जाएगी। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, भर्ती का क्या है, भर्ती आ भी सकती है, लेकिन कैसे आ सकती है, बहुत कम चांस है, ठीक है। मूड में नहीं है सरकार या है ये कहा नहीं जा सकता, लेकिन अब आप लोगों के पास कुछ लोग अभी तक ये थे कि धरने में नहीं जाएंगे, यूपीटीईटी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अब इस समय सरकार की किरकिरी बहुत तगड़ी हो चुकी है, क्योंकि यूपीटीईटी का पेपर रद्द हो चुका है, किसान बिल वापस हो चुके हैं, इसके अलावा बेरोजगारी का मुद्दा बहुत कस के उठ रहा है, ठीक है, महंगाई है, तो सरकार बहुत ज़्यादा यहाँ पे घिर चुकी है। ऐसे में अगर इस टाइम पर अगर धरना प्रदर्शन ढंग से किया जाए तो एक चांस बन सकता है कि घोषणा कर दी जाए कि वैकेंसी का विज्ञापन इतनी तारीख को आएगा। ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय में ये हो जाता है कि मतलब सीटेट होता रहता है और सीटेट मतलब की परीक्षा होती है, उसके बीच में ही वो विज्ञापन दे देते हैं कि जो लोग सीटेट में फॉर्म भरे हैं वो लोग भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं। तो उस तरीके से भी ये की, किया जा सकता है। अगर लोग सही से धरना प्रदर्शन करें तो यहाँ पर भर्ती आ सकती है, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि हंड्रेड परसेंट आएगी, लेकिन अगर सही से धरना प्रदर्शन वगैरह हुआ और नेतागिरी कम की गई, ठीक है, मतलब नेतागिरी के चक्कर में लोग नेता बनने ज़्यादा चाहते हैं, लेकिन जो काम है उसको करना कोई नहीं चाहता, ठीक है। तो अगर इस तरीके से अच्छे तरीके से धरना प्रदर्शन किया जाए तो चांसेस हैं अभी भी कि भर्ती का विज्ञापन आ जाएगा। लेकिन जो पेपर है वो अब बहुत मुश्किल है कि आपका विज्ञापन आ जाएगा। हो सकता है कि पेपर ऐसा है कि वो अब मुश्किल लग रहा है, क्योंकि पेपर आपका चुनाव के बाद ही होने की उम्मीद है, इससे पहले तो बहुत मुश्किल है। लेकिन अब देखिए जैसी भी जो भी जानकारी आएगी वो, वो आपको दे दी जाएगी, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जो लोग कमेंट कर रहे हैं, उम्मीद है कि सभी के यहाँ पर जो डाउट थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे। और अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।